तो जय हिंद, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज हम बात करेंगे यूपी पुलिस कांस्टेबल, जिसका टोटल पद है साठ हज़ार दो सौ चौवालीस, जिसका एग्जाम भी होना होना बाकी है, जिसमें दो महीना आपके पास टाइम मिला है, ठीक है। हमने एक पिछले वीडियो में एक बताया था कि एक महीना आपको दोहराना है और अगले एक महीने में आपको प्रैक्टिस सेट करना है, ठीक है। तो बहुत सारे लड़कों के दिमाग में ये चल रहा होगा कि एक महीने में हम कैसे दोहरा सकते हैं, ठीक है। तो इसी टॉपिक पे हम बात करेंगे कि एक महीने में पूरे सिलेबस को जीके जीएस छोड़ के, ठीक है, जीके जीएस छोड़ के बाकी तीन जो सब्जेक्ट बचता है, जिसका रीजनिंग है, मैथ है और हिंदी है, ठीक है, इन तीनों सब्जेक्ट को एक महीने में कैसे दोहरा सकते हैं। जीके जीएस जो बहुत लेंदी होता है, इसको दोहरा नहीं पाएंगे, लेकिन जो नोट्स आप बनाए हैं उसको दोहरा सकते हैं, ठीक है। तो ये तीनों सब्जेक्ट में मैं तीनों सब्जेक्ट के बारे में बताऊंगा कि कैसे दोहरा सकते हैं। दूसरा टॉपिक हम ये भी बात करेंगे कि अगर पेपर होता है दो चरणों में, जैसे दो दिनों में, चार चरण दो दिनों में, ठीक है, तो फर्स्ट पाली, सेकंड पाली, थर्ड, उसके बाद से अगले दिन का फर्स्ट और सेकंड तक पाली, दो दिन में अगर पेपर कराता है चार पाली हो जाएगा, ठीक है। तो आपको कितना नॉर्मलाइजेशन मिल सकता है इसका बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद से हम देखते हैं कि जैसे मान लीजिए कि पिछले वाला जो पेपर हुआ था निरस्त हो गया था, वो ऑफलाइन पेपर हुआ था, ठीक है। इस बार ऑफलाइन होगा कि ऑनलाइन होगा, इस बात में भी कंफ्यूजन है, ठीक है। तो इन तीनों टॉपिक को आज हम देखेंगे। तो पहला हम स्टार्ट करते हैं कि एक महीने में आप तीनों सब्जेक्ट को कैसे दोहराएंगे, जैसे हिंदी है, रीजनिंग है, मैथ है, ठीक है। तो एक चीज़ आप देख लीजिएगा, जैसे मैथ जो चैप्टर उसमें टोटल चैप्टर मिल जाते हैं आपको 25 से 30, ठीक है। 25 या 30 के बीच में उसका टोटल चैप्टर है मैथ का, जिसमें से क्वेश्चंस आने वाले हैं। 25 से अधिक नहीं होगा मुझे जहाँ तक लगता है, ठीक है। उतना डिटेल्स में मैंने देखा नहीं, लेकिन जहाँ तक लगता है 25 से अधिक नहीं होगा, चाहे 25 से 30 के बीच में होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि अभी आपको आपको एक महीने के अंदर, एक महीने के अंदर टोटल सब्जेक्ट को आपको दोहराना है। और टोटल सब्जेक्ट में आप करेंगे क्या कि पहले एक मैथ मैथ स्टार्ट करिए, उसमें बीस चैप्टर है, तो उसमें करना क्या है आपको, डेली एक चैप्टर आप हल करिए, डेली एक चैप्टर आपको हल करना ही करना है, ठीक है। लेकिन उसमें आप करते क्या है कि डेली सब लोग सोचेंगे कि एक चैप्टर में लगभग मेरे आर एस अग्रवाल की किताब में सौ क्वेश्चन आते जाते हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन आ जाते हैं, चाहे मैं किसी और से पढ़ता हूँ, किसी और की बुक से पढ़ता हूँ, उसमें भी सौ क्वेश्चन है एक चैप्टर, एक सब्जेक्ट में, सॉरी एक चैप्टर में, ठीक है। तो उसमें कहाँ से हम इतना कर पाएंगे, सौ क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। लेकिन एक और शर्त है उसमें, उसमें एक बात यह है कि जैसे आप सौ क्वेश्चन उसमें देखते हैं कि सौ क्वेश्चन है, आपको सौ क्वेश्चंस में फिफ्टी क्वेश्चंस ऐसे हो जाते हैं, हो, हो जाते हैं जैसे जिसमें ऐसा क्या होता है कि वो मुजबानी आप देख करके बता देते हैं कि इसका आंसर ये होगा, ठीक है। आप उसको मुजबानी देख करके बता देंगे इसका आंसर ये होगा, चाहे अगर ऐसा नहीं बता पाएंगे तो आप ये देख के बता देंगे कि इसको ऐसे करेंगे, इसमें ऐसे भाग देंगे, गुणा कर देंगे तो इसका आंसर ये आ जाएगा, ठीक है। आपको पता होता है फिर भी आप उसको क्या करते हैं, हल करते हैं। आप केवल कॉपी और कलम लेकर उसका रद्दी पन्ना बनाते हैं, बाकी कोई नहीं, ठीक है। तो ये सब आपको नहीं करना, अगर ये करना बंद कर देंगे तो एक महीने के अंदर आप तीनों सब्जेक्ट को दोहरा सकते हैं, ठीक है।
अगर मान लीजिए मैथ है पच्चीस पच्चीस चैप्टर है, ठीक है, रोज़ हमको एक चैप्टर ख़त्म करना है, सौ सौ क्वेश्चंस दिया है जिसमें से पचास क्वेश्चंस ऐसे हैं जो मुझको मुजबानी आते हैं, ठीक है, तो वो तो हटा दीजिए पचास, देखिए कि उसमें हाँ ये मुझे आएगा, इसको हटा दीजिए, नेक्स्ट, ठीक है। जो जो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं, अगर नेक्स्ट वाले क्वेश्चंस पे लगता है कि हम ऐसे ऐसे करेंगे तो आपका ऐसे ऐसे आंसर आ जाएगा और सटीक आंसर आता है, मुझे पता है, ठीक है, तो इसको भी आप हटा दीजिए, ठीक है। जहाँ इस क्वेश्चंस में आपको लगता है कि हमको एक परसेंट डाउट है, ठीक है, इस क्वेश्चंस में, उसी क्वेश्चंस का आप हल करिए, ठीक है, उसी क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, उसी क्वेश्चन को हल करिए। तो ऐसे देखेंगे तो आप सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन जो होते हैं उसको मात्र छांट के जो क्वेश्चन फंसते हैं आपको उसको हल करेंगे तो मुश्किल से एक से दो घंटा में आप पूरा चैप्टर को ख़त्म कर देंगे, सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन ख़त्म कर देंगे। और ऐसे ही आप सेम टू सेम रीजनिंग का भी कर सकते हैं। जो रीजनिंग चैप्टर आपको लगता है कि हम ये वाला रीजनिंग चैप्टर को तो मुजबानी कर लेते हैं, उसको क्वेश्चन सब निकालते हैं, उसको हल करना स्टार्ट करते हैं, आपको लगता है कि ये ऐसे हो जाएगा, ये वाला ऐसे हो जाएगा, इसका आंसर ये आया था, ये है इसका आंसर, ठीक है, तो इसको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो क्वेश्चंस में एक परसेंट डाउट आ जाता है उसके बाद ही उसको कलम को, कलम और कॉपी उठा कर उस पर हल करें, ठीक है। तो ऐसे आप करेंगे तो मुझे लगता है कि रीजनिंग का जितना भी चैप्टर है उसमें से दस पंद्रह चैप्टर ऐसे होते हैं जिसको दोहराने की आपको ज़रूरत नहीं है। और उस दस पंद्रह चैप्टर में ऐसे भी होते हैं क्वेश्चंस जिसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है, उसमें एक दो क्वेश्चंस होते हैं जिसको फंस जाते हैं, तो उसी को केवल दोहराना सुनिश्चित करें, ठीक है। और उसके बाद से करते हैं कि जैसे रीजनिंग और मैथ हमने बता दिया, हिंदी करते हैं, ठीक है। हिंदी का बात करते हैं, हिंदी में भी आप जितने भी क्वेश्चन चैप्टर हैं, जैसे तीस पैंतीस जो अगर चैप्टर उसमें होते हैं, ठीक है, हिंदी में, तब टोटल अगर चाहेंगे तो एक महीने में उसको भी दोहरा लेंगे। उसमें है क्या कि दस से पंद्रह चैप्टर ऐसे हैं जिसको दोहराने की ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है, जिसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है उसको समझने की ज़रूरत है, और जो ऑलरेडी अगर समझ लिए हैं तो उसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो जो जहाँ पे हिंदी में जो चैप्टर आपसे फंस जाता है, जहाँ पे आप लड़खड़ा जाते हैं, उसी पे ध्यान दीजिए। आप चाहेंगे तो उसको भी एक महीने में पूरा हिंदी दोहरा लेंगे, ठीक है। तो मैं ये था आपका एक महीने का स्ट्रेटेजी, जो चाहे तो तीनों सब्जेक्ट को एक महीने में दोहरा लेंगे। बाकी जीके जीएस जो उसमें भी आप एक घंटा दो घंटा जो भी आपके पास टाइम बच जाता है उसमें दीजिए आप, ठीक है। ये आपका हो गया एक महीने में कैसे दोहराएंगे। बात करते हैं कि जैसे ऑनलाइन पेपर होगा या ऑफलाइन पेपर होगा, तो इसके लिए मैं बता दूं कि ऑफलाइन होगा कि ऑनलाइन होगा अब तक क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन मुझे जहां तक लगता है इस बार पेपर होगा ऑनलाइन, ठीक है। पेपर कैसा होगा तो ऑनलाइन पेपर होगा यूपी कांस्टेबल का, ठीक। उसके बाद से देखते हैं कि इसका नॉर्मलाइजेशन कितना होगा। नॉर्मलाइजेशन का अगर बात किया जाए तो अगर दो दिनों में पेपर होता है, दो दिन का मतलब चार पालियों में इसका पेपर होगा, ठीक है, और चार पालियों में इसका पेपर होता है तो जाहिर सी बात है कि नॉर्मलाइजेशन इसका होगा ही होगा, ठीक है। और नॉर्मलाइजेशन होने का मतलब ये भी नहीं कि दस क्वेश्चन बीस क्वेश्चन बढ़ा दिए जाएंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है। वो कब बढ़ाते हैं ना, जैसे कुछ कंडीशंस हो जाते हैं उसमें बढ़ा दिए जाते हैं, दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन बढ़ जाते हैं, ठीक है। जैसे एक महीना लगातार पेपर चला उसमें बढ़ जाएगा, तो किसी का रद्द हो गया, किसी का दोबारा कराया गया है, किसी का नहीं कराया गया है, एक ही बार कराया गया है, ठीक है, तो इसमें हो सकता है। लेकिन इसमें क्या होगा कि एक क्वेश्चन से लेकर पाँच क्वेश्चन तक, क्वेश्चन का बात करो नंबर का नहीं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन से लेकर पाँच क्वेश्चन के बीच में ही नॉर्मलाइजेशन हो सकता है, ठीक, एक से पाँच के बीच में श्योर रहे। और उसके बाद से आपको फिर भी ऐसा लगता है कि कुछ क्वेश्चंस बाकी है तो कमेंट कर दें और मैं उस क्वेश्चन को अगले वाले वीडियो में इंक्लूड कर दूंगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।